नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं जनरल साइंस के टॉप तीस क्वेश्चंस की, जो कि सभी तीस क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं सभी एग्जाम्स के लिए। तो इन सभी तीस क्वेश्चंस का अपन ऑनलाइन टेस्ट के माध्यम से देखने वाले हैं तीस क्वेश्चंस को। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तो आपको बता दूं कि सभी क्वेश्चंस का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है साथ के साथ, और अंत में अपना स्कोर भी शेयर करना है कि आपने तीस में से कितने क्वेश्चन राइट किए हैं, इनका स्कोर भी शेयर करना है। तो दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, रक्त किस दाग के साथ सना हुआ है? ऑप्शन ए दे रखा मिथाइलिन नीला, बी दे रखा सफ्रानिन, सी दे रखा लिस्मेन दाग, डी दे रखा कार्बोल फुक्सिन। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? रक्त किस दाग के साथ सना हुआ है? फटाफट से करेक्ट आंसर बताइए, इनमें से कौन सा राइट आंसर होने वाला है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा रक्त होता है वह लिस्मेन दाग के साथ सना हुआ है। किसके साथ में? लिस्मेन दाग के साथ में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग में विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? ऑप्शन ए दे रखा तंतु में मूल, बी दे रखा अपस्थानिक मूल, सी दे रखा अवस्तंभ मूल, डी दे रखा मूसला जड़ें। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग में विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? जल्दी से कमेंट करके बताना है कि इसका राइट आंसर कौन सा होगा। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि एक बार वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। आपके पास जितने भी ग्रुप है उन सभी में एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए फटाफट से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्हें अपस्थानिक मूल कहा जाता है। उन जड़ों को क्या कहते हैं? अपस्थानिक मूल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन दे रखा है, मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? ऑप्शन ए दे रखा तंतुमय मूल, बी दे रखा मूसला जड़े, सी दे रखा श्वसन मूल, डी दे रखा अपस्थानिक मूल। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मूसला जड़े। राइट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एंटमोफिली परागकण है। ऑप्शन ए दे रखा जंतुओं द्वारा, बी दे रखा कीटों द्वारा, सी दे रखा वायु द्वारा, डी दे रखा जल द्वारा। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? एंटमोफिलिक परागकण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कीटों द्वारा। राइट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच दे रखा है, निम्न में से कौन सा एक जैव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? ऑप्शन ए दे रखा है गोबर गैस, बी दे रखा है कोयला, सी दे रखा है परमाणु ऊर्जा, डी दे रखा है लकड़ी। तो इनमें से राइट आंसर कौन सा होगा? निम्न में से कौन सा एक जैव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा परमाणु ऊर्जा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है, क्लोरोप्रोपेन में कितने हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित होते हैं? ऑप्शन ए दे रखा तीन, बी दे रखा है पांच, सी दे रखा सात, डी दे रखा है नौ। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? क्लोरोप्रोपेन में कितने हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित होते हैं? राइट आंसर बताइए जल्दी से कौन सा होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सात। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से किस पदार्थ की गंध एथेनोइक अम्ल के जैसी होती है? इनमें से कौन सा पदार्थ है जिसकी गंध एथेनोइक अम्ल के जैसी होती है? केरोसिन, पेट्रोल, विनेगर या कोयला। तो राइट आंसर बताओ इनमें से कौन सा होगा। तो दोस्तों इनमें से विनेगर है जो कि जिसकी गंध एथेनोइक अम्ल के जैसी होती है। किसके जैसी होती है? एथेनोइक अम्ल के जैसी होती है। किसकी गंध? विनेगर की। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? स्टेथोस्कोप होता है वह किस सिद्धांत पर काम करता है? ऑप्शन दे रखा धारा का ध्वनि में परिवर्तन, बी दे रखा धारा का धारा में परिवर्तन, सी दे रखा ध्वनि का परावर्तन, डी दे रखा प्रकाश का परावर्तन। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? जल्दी से कमेंट करके बताइए कि स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है, काम करता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ध्वनि का परावर्तन। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ दे रखा है, सिम में एम का तात्पर्य क्या होता है? एस I am होता है, उसमें एम का तात्पर्य क्या होता है? मैग्नेट, मॉड्यूल, मेंबरशिप या मेटाबार। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? जो ये एम दे रखा है इसका तात्पर्य अर्थात इसका अर्थ बताना, इसका मतलब क्या होता है? जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मॉड्यूल। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा जल का पीएच मान होता है, जल का पीएच मान कितना होता है? छह, सात, आठ या नौ। तो राइट आंसर बताओ कितना होता है। तो दोस्तों जल का पीएच मान होता है सात। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा मनुष्य के शरीर की कौन सी ग्रंथि एंजाइम और हार्मोन दोनों स्रावित करती है? ऑप्शन ए दे रखा अग्नाशय, बी दे रखा यकृत, सी दे रखा लार ग्रंथि, डी दे रखा है पीयूष ग्रंथि। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? मनुष्य के शरीर की कौन सी ग्रंथि एंजाइम और हार्मोन दोनों स्रावित करती है? राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अग्नाशय, जिसको पाचन ग्रंथि भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पाचक ग्रंथि। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा जहाजों की गति में वृद्धि किस सिद्धांत पर आधारित है? जहाजों की गति होती है उसमें वृद्धि किस सिद्धांत पर आधारित होती है? ऑप्शन ए दे रखा आर्किमिडीज का सिद्धांत, बी दे रखा फेराडे का नियम, सी दे रखा Fleming right hand rule, D दे रखा न्यूटन के गति का दूसरा नियम। तो इनमें से जहाजों की गति में वृद्धि किस सिद्धांत पर आधारित होती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आर्किमिडीज का सिद्धांत। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा बायोगैस में मीथेन का प्रतिशत क्या होता है? बायोगैस होती है उसमें मीथेन कितना प्रतिशत होता है? साठ प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत, पिचहत्तर प्रतिशत या अस्सी प्रतिशत? तो राइट आंसर बताइए इनमें से कौन सा होगा। तो दोस्तों बायोगैस में मीथेन का प्रतिशत होता है पिचहत्तर प्रतिशत। राइट आंसर होगा option number C. Right answer क्या हो जाएगा? Option C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा स्कर्वी किस सिद्धा किससे संबंधित दोष है? स्कर्वी होता है वह किससे संबंधित दोष है? त्वचा से, यकृत, बाल या आंख? तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? जल्दी से बताइए कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा त्वचा से। राइट आंसर क्या होगा? स्किन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित नहीं होता? इनमें से कौन सा रोग है जो कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित नहीं होता है? ऑप्शन इधर का है हेपेटाइटिस बी, बी दे रखा एड्स, सी दे रखा सिफिलिस, डी दे रखा कैंसर। तो इनमें से कौन सा रोग है जो कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित नहीं होता है, अर्थात फैलता है? तो फटाफट से बताइए इनमें से राइट आंसर कौन सा होने वाला है, जल्दी से बताइए। तो दोस्तों कैंसर एक ऐसा रोग है जो कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित नहीं होता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा मनुष्य की आंखों का लेंस कितने मेगापिक्सल का होता है? मनुष्य की आंखों का लेंस होता है वह कितने मेगापिक्सल का होता है? पाँच सौ छिहत्तर, चार सौ छिहत्तर, तीन सौ छिहत्तर या छह सौ छिहत्तर? तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? मनुष्य की आंखों का लेंस कितने मेगापिक्सल का होता है? राइट आंसर बताइए जल्दी से कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर मेगापिक्सल। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा होता है? सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा होता है? चावल, बांस, मनी प्लांट या बरगद? तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से?
तो दोस्तों संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा है? बांस। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा निम्नलिखित में से वह प्राणी कौन सा है जिसका स्नायु तंत्र तो होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता है? इनमें से कौन सा प्राणी है जिसका स्नायु तंत्र तो होता है परंतु उसके मस्तिष्क नहीं होता है, ब्रेन नहीं होता है? ऑप्शन ए दे रखा जोंक, बी दे रखा सिल्वर फिश, सी दे रखा फेफड़ा, डी दे रखा स्टार फिश। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टार फिश। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा माइक्रोप्लाज्मा जिस रोग से संबंध है वह निम्नलिखित में से किस अवयव को प्रभावित करता है? प्रजनन संबंधित, पाचन संबंधी, श्वास संबंधी या उत्सर्जन संबंधी। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? माइक्रोप्लाज्मा जिस रोग से संबंध है वह निम्नलिखित में से किस अवयव को प्रभावित करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा श्वास पर संबंधी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्वास संबंधी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है रक्त कणिकाएं कितने प्रकार की होती है? रक्त कणिकाएं होती है वह कितने प्रकार की होती है? पांच प्रकार की, तीन प्रकार की, दो प्रकार की है, एक प्रकार की। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन प्रकार की होती है। रक्त कणिकाएं कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक धातु के तार में इलेक्ट्रिक करंट किस के प्रवाह के कारण होता है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, आयन या होल। तो एक धातु के तार में इलेक्ट्रिक अर्थात विद्युत धारा के प्रभाव के कारण होता है। किसके प्रभाव के कारण होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन्स के प्रभाव के कारण। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक ट्रांजिस्टर के निर्माण में प्रयुक्त पदार्थ कौन सा है? एल्यूमिनियम, कॉपर, सिलिकॉन या चांदी। तो एक ट्रांजिस्टर के निर्माण में प्रयुक्त पदार्थ कौन सा होता है इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है यदि किसी वस्तु का वेग दोगुना कर दिया जाता है तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? यदि किसी वस्तु का वेग दोगुना कर दिया जाता है तो उसकी गतिज ऊर्जा बतानी है। दोगुनी हो जाती है, आधी हो जाती है, नहीं बदलती या चार गुना हो जाती है। तो फटाफट से कमेंट करके बताइए कि इसका राइट आंसर कौन सा होगा। यदि किसी वस्तु का वेग दोगुना कर दिया जाता है तो उसकी गतिज ऊर्जा में क्या अंतर आएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार गुना हो जाती है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, पहले वर्किंग लेजर की खोज किसने की? पहले वर्किंग लेजर की खोज किसने की थी? विल्हम कॉनरेड रोट रोटजन ने, बी दे रखा ए एच टेलर ने, सी दे रखा है फ्रेड मोरिसन ने, डी दे रखा है टी एच मेमन रे। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा T H Maiman. Right answer क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा प्रत्यावर्ती धारा बेहतर नहीं है भंडारण बैटरी चार्जिंग के लिए, बी दे रखा इलेक्ट्रिक मोटर चलाने या शुरू करने के लिए, सी दे रखा विद्युत शक्ति संचारित करने के लिए, डी दे रखा बिजली टोस्टर को गर्म करने के लिए। तो ऐसी होती है वह किसके लिए बेहतर नहीं है? राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भंडारण बैटरी चार्ज करने के लिए एसी पर्याप्त नहीं है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है एक घूर्णन करने वाली वस्तु के हर एक बिंदु पर क्या समान होता है? रैखिक वेग, रैखिक गति, कोणीय टोक या कोणीय वेग। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कोणीय वेग। राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोणीय वेग। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा सेंटीग्रेड जो तापमान के माप का यूनिट है निम्नलिखित में से किस पर नामित है? Kelvin, Jean Pierre Christin, Martin Strohmeier, Anders Celsius. तो राइट आंसर क्या होगा इनमें से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एंड्रस सेल्सियस। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा दूध को दही में बदलने के लिए किस बैक्टीरियम का प्रयोग किया जाता है? फटाफट से बताओ किसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लैक्टोबैसिलस का। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से क्या न्यूक्लियस में परमाणु क्रमांक को दर्शाता है? ऑप्शन ए दे रखा प्रोटॉन, बी दे रखा न्यूट्रॉन, सी दे रखा इलेक्ट्रॉन, डी दे रखा हाइड्रोन। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोटॉन। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा दांत का इनेमल किससे बना है? ऑप्शन ए दे रखा कैल्शियम क्लोराइड, बी दे रखा कैल्शियम कार्बोनेट, सी दे रखा कैल्शियम सल्फेट, डी दे रखा कैल्शियम फास्फेट। तो दांत का इनेमल है वह किससे बना है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम फास्फेट द्वारा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अब आपको कमेंट करके बताना है कि आपने 30 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आते थे, इसके बारे में आप कमेंट करके बताइए। और जिस दोस्त ने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। Thank you.